अगर आप अपने रूम को कुछ बैतरीन स्मार्ट गैजेट से डेकोरेट करना चाहते हैं या फिर उसे एक ड्रामाटिक लुक देना चाहते हैं तो ये वीडियो आपको बहुत ही ज्यादा इंट्रेस्टिंग लाएगा क्यूंकि इसमें हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे करना चाहते हैं या और भी ज्यादा जानना चाहते हैं इस गैजेट के बारे में तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो चलिए देखते हैं कौन रहता है इस लिष्ट के नमबर 12 पर और आगे बनने से पहले अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक दीजिए चैनल पर नए है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करके आल कर दीजिए ताके मेरे आने वाले ऐसा ही मज़ेदार वीडियो मिसना हो तो चलिए सुनू करते हैं जेलिफिस लैम दोस्तों क्या आप अपने रूम में एक बाटर एकोरियम चाहते हैं डेकोरेशन के लिए जो मेंटरेंस के भी नहीं चले तो आप ट्राइब कर सकते हैं इस तरह की गैजिट को जो एक पैतरी लैम्प का भी काम करता है इसमें दो जेलिफिस रहता है जो दिखने में एकदम औरिजिनल लगता है और यह एकदम रियल इसका भी काम करता है कंपनी के थौर से बोला जाता है किसे घर पे रखने से या कुछ देर देखने से आपका माइंड रिफ्रेस होता है और काम में कॉंसेंट्रेशन भी बढ़ता है तो दोस्तो अगर आप इस तरीकी की लैम्प को रूम में रखना चाहते हैं तो बहुत ही आपकी स्टील फोटो को देखना पड़ता है और उसे फ्रिक्वेंटली चेंज भी नहीं कर पाते लेकिन अगर आप एक सिनरी को लगाना चाहते है जो लाइव वाल पेपर की तरह काम करे तो इस्तेमाल कर सकते हैं इस तरीके की फोटो फ्रेम को जड़ासर यह एक 4K LED स्क्र यह काफी ज्यादा बैतरीन लगते हैं रूम में वही दोस्तों इसमें कुछ एडवांस फीचर भी देखने को मिल जाएगा जैसे के अलम क्लॉप, फेस ट्रैकिंग विंडो, इंडोर कैमेरा, चेंजिबल फ्रेम और भी बहुत सारे आप बहुत सारे सिनरी को एड़ करके ब उस जगा का लाइफ भी आप देख पाओ अपने घर में बैटके, बहुत ही ज्यादा कमाल के फीचर से रहता है इसमें, जो बहुत ही ज्यादा इंट्रेस्टिंग लएगा आपको दोस्तो अगर आप अपने रूम में जबर्दस लाइटिंग का डेकोरेशन चाहते हैं, तो इस्तमाल कर सकते हैं इस तरह के LED लाइट्स को इस तरीके की लाइट्स से आप अलग-अलग सेब डिजाइन कर सकते हैं अपने दिवार पे, जिसे की दीखने में काफी ज्यादा बैटरीन लगे इस लाइट्स को आप अपने हिसाब से खरीच सकते हैं, मतलब जितने पीसे साब को चाहिए उतना आप खरीच सकते हैं इसको आपस में कनेक्ट करना बहुत ही ज्यादा आसान है, जिसके लिए आपको किसी वायर वगेरे की ज़रूरत नहीं पड़ेगा ये मैगनेटिक एटच्मेंट के साथ होता है, ताकि इसको एक दूसरे के साथ एटच करने से ही ये सब कनेक्ट हो जाते हैं अगर आप भी अपने रूम को बैठरीन बनाना चाते हैं, जो दिखने में भी खुछ सूरत लगे, तो इस्तमाल कर सकते हैं इस तरीके की लाइटिंग्स को दोस्तो बच्पन में हम चुम्बक के साथ तो सभी खेले होंगे, लेकिन जब बात मैगनेटिक पावर को मैसूस करने पे आती है, तो हम अकसर दो डिफरेंट टाइप्स के पोस को आपस में लाने के अप्रयास करते थे, जबके जानते थे कि वो एक दूसरे को कभी टाच न जिसके उपर एक फ्लावर पॉर्ट रहेंगे, जहां पर आप किसी भी तरह के प्लैंट्स लगा सकते हैं, ये लक्री का पॉर्ट धीमे धीमे उसे घूमने का काम करता है, दोस्तो इसमें मैगनेटिक फिल्ट को कुछ इस तरीके से अडजस्ट किया गया है, कि ये मैगनेट पॉर्ट इस लक्री को टच नहीं करता है, बस इसके उपर हलका हलका धीमे धीमे घूमता रहता है, तो अगर आपको भी ये गैजेट पसंद आया है, तो इस वीडियो को फटा-फट से एक लाइक दे दीजिएगा दोस्तों, अगर आप एक यूनिक सा वाल क्लॉक अपनी दिवार पे टांगना चाते हैं, तो इस क्लॉक को आप ट्राई कर सकते हैं, जरसर लक्री के पीसेस से बनी हुई, ये मूविंग आर्ट क्लॉक बहुत ही ज्यादा बैतरिंग और यूनिक लगता है देखने में, ये 24 200 घंटे अपने सेफ चेंज करता रहता है, टाइम के हिसाब से, मतलब ये कुछ सूरज और चांद की फिलिंग देने वाला है आपको, साती साथ, लाइट्स की रेस्पॉंस से हिलता हुआ फूल का भी, दिन सुरू होने से आइस्ता इस्ता ये बरा होगा, और रात होने से आ आजकल कहीं सारे हाइटेक कम्यूनिकेशन की मीडियाम मौझूद है, लेकिन अगर आप अपने घर के लिए एक ऐसा गैजट चाहते हैं, जो दिखने में एकदम ओरिजिनल सा लगे, और जिसको आप एक डेकॉरिटिव गैजट की तौर पर भी यूज़ कर पाए, तो इस्त ताके आप अपने आवाज रिकॉर्ट करके किसी को फिसेंट कर सकते हो, ताके बदले में ओ आपको रिपलाई दे सके, और उसके रिपलाई को आप इस डिस्पे के ऊपर देख पाओगे, ये आपके क्लॉप का भी काम करता है, टेट टाइम वेधर आपडेट भी आप देख सकते हैं, वही दोस्तों ये आपके सोसल मीडिया के नोटिफिकेशन को विस पे सो करता है, तो दोस्तों अगर आप इस तरह के गैजिट को अपने घर में ट्राई करना चाते हैं, तो बहुत ही मज़दार रहता है ये गैजिट, नमबर 6, स्मार्ट लेविटेटिंग मून ल दोस्तों कैसा होगा अगर आप चांद को छूपाओ और अपने घर में रख पाओ, हाँ ये हो सकता है, अगर ये रियलिस्टिक मून लेम्प हो, दोस्तों चांद जैसा नाइट लेम्प से अच्छा और क्या हो सकता है, जो चांद की तरह घुपसूरती भी दे सके और हावा में फ्लोट करके धीमे धीमे घूम के आपका रूम का भी सोवा बढ़ा सके, वैसे मार्केट में दो तरह की मून लेम्प आपको मिल जाएगा, एक फ्लोट करने वाला और एक स्टेंट पे रहने वाला, दोनों ही अपने अपने जगा बे मिसाल है, जो आपके रूम को चार चांद तो नहीं, लेकिन एक चांद जरूर लगाता है, एकदम रियल छोटा सा चांद जैसा दिखने वाला गैजेट आपको बहुत पसंद आएगा आपके रूम में, इसमें बहुत सारे लाइट से एफेक भी रहते हैं, वाम, कूल, हाई, लो की तरह, जिसे आप अपने ही सब से अज़स्ट कर सकते हो, अगर आप इस 3D मून लैंप को अपने रूम में रखने की सोच रहे हैं, तो ये बहुत ही ज्यादा बैतरीन लगेगा आपके रूम में, नमबर फाइव, मियूरल कैनवस, दोस्तो हम में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं, जो पेंटिंग्स वगे डिस्पले होती है, जिसमें आपको धेर सारे पेंटिंग्स दिखने को मिल जाएंगे, जो की लगभग रियल कलर्स में ही आपको सो करी जाती है, इस पेंटिंग्स को आप लगा सकते हैं, अपने दिवार पर, जो की दिखने में काफी ज्यादा ओरिजिनल लगे, हाला कि ये तेप दोस्तो अगर आप अपने रूम के किसी भी चीज को अंधेरे में ग्लो करवाना चाहते हैं तो इस्तेमाल कर सकते हैं इस टाइप के टेप को जड़ा सरी से हम रेडियम ग्लो टेप भी बोल सकते हैं और रेडियम का फीचर तो आप सभी जानते होंगे इस टेप में जहां ज्यादा अंधेरा रहता है रात में वहां किसी चीज पे जिपका सकते हो ताके हलका सा फिजिविलेटी रहे ये यूसफुल भी होता है और काफी बैतर इन भी होता है डेकोरेशन के लिए अलग-अलग DIY वाले काम करने के लिए आप इसे ट्राइ कर सकते हो वैसे ये बहुत किफायती भी होता है दोस्तो अगर आप अपने रूम को लाइटिंग से डेकोरेशन करना चाहते हैं तो इस तरीके की गैजट को इसमें काफी सारे लाइटिंग पैनल होते हैं जो कि एक दूसरे से आपस में कनेक्ट हो जाते हैं जिसका इस्तेमाल आप अपने रूम होते हैं ताकि ये एक दूसरे से आपस में कनेक्ट हो जाए इसे किसी वायर वगेरे से कनेक्ट करने की जरूरत ना पड़े वही दोस्तो आप इसके इस्तेमाल म्यूजिक के हिसाब से भी कर सकते हैं क्योंकि इसके एप में वो भी आप्शन दी रखी होती है तो अगर आप वी ऐसा बैठरीन रूम से टक तयार कर रहे हो जो कि दिखने में काफी ज्यादा यूनिक लगे तो इस्तमाल कर सकते हैं इस तरीके की गैजट को अब सब सोच रहे होंगे इस लिस्ट में ये टीवी क्यों लेकिन दोस्तो मैं आपको बता दूँ ये सिर्फ एक स्मार्ट टीवी नहीं है जिसमें 4K डिस्पले रहता है और बाकी सारा स्मार्ट टीवी वाला फीचर्स इस टीवी में है कुछ खास इसका खास बात इसका फ्रेम हो गया या फिर इसका क्वांटम डॉट्स कालर वाल्यूम आई प्रोटेक्शन या आट मोड वाला फीचर्स एक स्मार्ट फ्रेम से घर डेकोरेट करना हो या स्मार्ट टीवी का मज़े लेना हो सब मिला कि ये फूल पैकेज है जो दिखने में भी बहुत ही ज्याद तो होना ही चाहिए तो देखेंगे कि क्या रहता है नंबर वान पे लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि फटा फट चैनल को सब्सक्राइब पर लीजिएगा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना विलकुर मत पूलिएगा तो चलिए देखते हैं कौन रहता ह दोस्तो घरों के डैक्रियोर्शन के लिए मिरर स अस्तमाल किया जाते हैं लेकिन अगर आप एक प्रेगा एस्टमर्व करणे में जो कि होता है जो की AI inbuilt रहता है इस AI का इस्तमल कर सकते हो अलग-अलग कामों को करने में जैसे कि आप अगर सेविंग कर रहे होते हो तो ये आपके face को zoom कर देता है ताके आपके face clear दिखाई दे वो ही दोस्तों ये आपका skin का information भी देगा किस तरह की treatment की जरूरत है आपके skin को इसके अलभा भी voice command, face और product recognition virtual try on, vision test, hygiene monitoring जैसे smart features रहता है इसमें तो इस तरह की mirror ना की सिर्फ आपके face को दिखाता है बलके काफी सारे suggestions भी देता है तो अगर आप भी चाहते हैं इसे try करना तो आपके bathroom में काफी ज्यादा वैतरीन रहेगा ये तो friends आज के लिए इतना ही उम्मिद है आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ ऐसा ही कमाल के products और gadgets के साथ तब तक के लिए टाटा